ऐसा लगता है कि जैसे बॉलिवुड में ब्रेकप्स का सीजन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है वैलन्टाइन्स दे के दिन जहाँ पर पैच अप की खबरे आनी चाहिए थी वहीं एक और ब्रेकप्स सामने आया है दिसपोइंटिंग ब्रेकप्स की लिस्ट में रिचा चढधा का नाम भी सामने आ चुका है बताया जाता है कि उन्होंने अपने फ्रेंच बॉइफरेंड फ्रैंक के साथ ब्रेकप कर लिया है पिछले साल ही इनकी मुलाकात हुई थी फ्रांस में जब रिचा अपनी फिल्म मसान के प्रमोशन के लिए वहां मवजूद थी हमारे खबरूस का कहना है कि ये एक लॉंग डिस्टेंस रिलेशन्शिप था जो पिछले 9 महीने से चल रहा था पर क्योंकि कपल एक दूसरे के साथ बहुत जादा टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे थे इसलिए डिस्टेंस बढ़ गए और रब दूरियां इतनी हो चुकी हैं कि इनका ब्रेकप हो गया जब से साल 2016 शुरू हुआ है ब्रेकप्स की खबरें एक एक करके सामने आ रही हैं तो इस नॉट अ गोड एर पर लव एट आल